Hello everyone, welcome to ixamBee। मेरा नाम है अश्विनी पुंडीर और मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे इस AgriBee यूट्यूब चैनल पर। और आप जानते हैं आप यहां पर हैं क्योंकि हम लोग हम लोगों ने एक AFO के लिए आपका एग्जाम होने वाला है उसके रिगार्डिंग हम लोगों ने यहाँ पर सीरीज स्टार्ट की है, जहां पर हम रीजनिंग के 2021, 22 और 23 के जितने भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उनको हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं टॉपिक वाइज। स्टार्टिंग में हम यहाँ पर उनके कॉन्सेप्ट को समझते हैं एंड then हम जाके उन क्वेश्चंस को करते हैं और लास्ट में मैं आपको कुछ क्वेश्चन देता हूँ सॉल्व करने के लिए। अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है तो जाकर उनको आप देख लीजिएगा। और आज भी क्वेश्चंस होंगे तो मैं मैं आशा करता हूं कि आप जो है कमेंट करेंगे और वो क्वेश्चन जो है आप वो सॉल्व जरूर करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Inequality आपका एक टॉपिक है, ऐसा टॉपिक है जहां से एग्जाम में आपकी अभी तक पिछले तीन सालों में शिफ्ट जो आपकी 22 की जो एक शिफ्ट थी उसमें नहीं आए थे, बट 21, 22, 23 चार में से तीन शिफ्ट में इसके क्वेश्चंस आए हैं और चार से पांच, तीन चार पांच, तीन चार पांच जो क्वेश्चन इसके जो है वो आपके आते ही आते हैं। तो जो भी टाइप्स यहाँ पर है हम उनको समझने की कोशिश करेंगे क्या इसका बेसिक है, और फिर हम उसके बाद हम सीधा फिर जो है क्वेश्चन पर चलेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो Inequality बेसिकली क्या होता है, Inequality आपका क्या है कि इसमें आपके कुछ सिंबल्स होते हैं। ठीक है, मैं आपको समझा देता हूं। Inequality में आपके कुछ सिंबल्स होते हैं और उनके बेसिस पर हमें चीजों को यहाँ पर कंपेयर करना होता है कि जो आपको स्टेटमेंट गिवन है, जो आपको कंक्लूजन गिवन है, वो उसके अकॉर्डिंग इंप्लिसिट करते हैं या फिर नहीं करते। ठीक है, तो कुछ सिंबल्स यहाँ पर क्या है, जैसे कि आपका ग्रेटर देन है, लेस देन है, इज इक्वल्स टू है, greater than is equals to, less than is equals to. तो ये पांच तरह के सिंबल आपके पास यहां पर क्या है होते हैं। ठीक, अब इन सिंबल्स को हम कैसे देखते हैं, कैसे समझते हैं, क्वेश्चन में यहां पर क्या करते हैं हम, क्वेश्चन में हम इसको एक कॉन्सेप्ट होता है गेट कॉन्सेप्ट। ठीक है, एक गेट कॉन्सेप्ट होता है, ओपन गेट और क्लोज गेट। ठीक, अगर आप यहां से एंटर कर रहे हैं तो ये आपका ओपन गेट है, मतलब आप जा सकते हैं। अगर आप यहां से एंटर करने की कोशिश करेंगे तो ये आपका क्लोज गेट है, मतलब आप नहीं जा पाएंगे। समझ गए? जिस तरफ फेस ओपन होगा वो आपका ओपन है गेट है, जिस तरफ आपका आप जा नहीं पाएंगे, गो थ्रू नहीं कर पाएंगे, वो आपका क्लोज गेट है। बस यही चीज आपको समझनी है, पकड़नी है और इसी के बेस पर आपको क्वेश्चंस जो है वो करने हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये मेरा क्या है, क्लोज है, ये मेरा क्या है, ये ओपन है। ठीक है, इज इक्वल्स टू आपका दोनों साइड से ओपन होता है। फाइन, इधर की बात करूं ये भी ओपन है और इधर की बात करूं तो ये क्लोज है, और अगर हम उस साइड से आएंगे तो इसका मेरा ऑपोजिट हो जाएगा। ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब क्वेश्चंस को हम करेंगे, समझेंगे तो आपकी चीजें जो है वो और क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपकी नेक्स्ट वीडियो में जो है वो पूरी पूरी हेल्प कर दूंगा। ठीक है, कैसे क्वेश्चंस आपसे यहां पूछे जाते हैं जरा देखते हैं। देखो ये है भैया आपके क्वेश्चंस।
ये आपके क्वेश्चन है, आपको एक स्टेटमेंट मिलेगा, उस एक स्टेटमेंट होगी, फिर आपके पास जो होगा क्या होगा, कंक्लूजन होगा, ठीक है। करना क्या है आपको, कंक्लूजन पर आपको जाना है, उसको उठाना है, ठीक है, देखना है कि ओपन गेट है क्लोज गेट है, और उसी के अकॉर्डिंग आपको स्टेटमेंट में जाना है, ठीक। जैसे कि यहां मेरे पास क्या है, ये एन है और ये बी है, मुझे क्या करना है, मुझे भाई एन से लेकर बी तक जाना है, ठीक। मुझे क्या करना है, मुझे एन से लेकर बी तक जाने की कोशिश करनी है, और यहां पर मुझे एक सिंबल और दिया गया है is equals to का, तो मुझे ये ध्यान रखना है कि जब मैं एन से बी जा रहा हूं तो हर एक गेट पर पूरे रास्ते में जहां पर भी सिंबल होंगे वहां पर मुझे ये सिंबल जरूर मिले, नीचे वाला। मैंने क्या बोला, अगर आपको इस तरह से कोई सिंबल दिया गया है तो आपको यह देखना है कि पहली बात तो आप यहां से लेकर यहां तक पहुंच जाएं, आपको अपने अपनी डेस्टिनी तक आप पहुंच जाएं। सेकंड चीज, आपको हर जगह ये मिलना चाहिए। कैसे देखते हैं, एन से बी तक जाना है, एन आपका ये है, एन से आप वाई गए, वाई से आप बी गए, एन से लेकर बी तक आप पहुंच चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कहीं पर भी ये सिंबल नहीं है इसके साथ is equal to वाला, तो ये मेरा गलत हो जाएगा, समझ गए, ठीक है। अब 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 जैसे कि नेक्स्ट वाले में is equal to नहीं है, सिर्फ आपसे ये मांगा गया है, सिर्फ आपसे ये पूछा है कि आपको ओ से जी जाना है, आपको सिर्फ ओ से जी जाना है। तो देखो ओ से आप गए एन, एन से आप गए वाई, वाई से आप गए बी, बी से आप गए जी, तो आप सक्सेसफुली ओ से लेके जी तक पहुंच गए हैं। जब आपको सिंगल सिंबल दिया हो तो आपको यह ध्यान रखना है, ठीक है, आपको यह ध्यान रखना है कि मिनिमम, मिनिमम एक जगह पर सिर्फ आपको यह सिंबल मिले। अगर आपके पास चार गेट हैं, ठीक है, अगर आपके पास यहां से यहां तक चार गेट पड़ते हैं तो कम से कम एक जगह पर यह मिल जाए, फिर बाकी is equals to मिले, ग्रेटर देन मिले, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक जगह पर आपको बस ये सिंबल मिलना चाहिए। ये इसका कॉन्सेप्ट है। ऐसे क्वेश्चन को हम यहां पर इनको करेंगे, ठीक है। एक और ट्राई करते हैं। जी से आपको बी जाना है, जी से आपको बी जाना है, सिंबल देख रहे हो, सिर्फ आपको ग्रेटर देन का सिंबल चाहिए, सिर्फ आपको सिंगल सिंबल चाहिए। तो जी से आप पहुंचे के, के से आप पहुंचे ए, ए से जब आप पहुंचेंगे बी, ठीक है, तो यहां इस गेट पर आपको ये वाला मिल गया, तो that is right. पहली बात तो आपको पहुंचना है, सेकंड आपको सिंबल चेक करना है। इसको देखते हैं, डी से आपको जाना है के, डी से आप बी पहुंचे, बी के बाद रास्ता बंद है, बी के बाद गेट क्लोज है, तो नहीं जा पाओगे, that means only one follows. Clear है? डाउट हो कमेंट बॉक्स में बताना, मैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में इसको समझा दूंगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को करेंगे। ये इसका बेसिक कॉन्सेप्ट था क्वेश्चन को करने का, ठीक है। जैसा कि मैं हर बार करता हूं, हर एक वीडियो में मैं क्वेश्चंस आपको कराता हूं एंड then मैं आपको देता हूं सॉल्व करने के लिए। तो क्वेश्चन को नोट करते रहना। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका होमवर्क है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या है, आपका होमवर्क है, ये आपको होमवर्क से करना है, ठीक। नेक्स्ट चलिए जी, हमारे पास एक टाइप क्या होती है, हमारे पास एक टाइप होती है आ, आ, जो आपकी है, ठीक है, कोडेड Inequality, ठीक है। क्या होती है? कोडेड Inequality. अब इसको कैसे करते हैं, इसको भी जरा समझते हैं, ठीक है। इसका मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा, चार क्वेश्चन इसके हैं, वो आपको होमवर्क से दूंगा, ठीक है। क्या होता है कोडेड Inequality में, यहां पर देखो कुछ आपको यहां सिंबल्स गिवन होंगे, ये अलग ये अलग सिंबल है, आप जानते होंगे, है ना, ये अलग सिंबल्स हैं, इनका कुछ मतलब है। यहां पर गिवन है हैशटैग का मतलब क्या है, neither greater than nor is equals to. Hashtag का मतलब क्या है, neither greater than nor is equals to. अगर कोई चीज ना तो आपसे बड़ी है, सपोज करो अगर कोई इंसान या कोई चीज ना तो आपसे बड़ी है और ना आपके बराबर है, तो क्या वो आपसे छोटी होनी चाहिए? यही इसका मतलब होगा ना। That means ये हैशटैग का मतलब क्या होगा, smaller than, neither equals to nor smaller. अब ना तो आपसे बराबर है ना आपसे छोटी है, तो क्या होगी, आपसे बड़ी होगी, आपसे बड़ी होगी। Neither smaller than nor greater than, ना छोटी है ना बड़ी है, तो क्या होगी, बराबर होगी, तो क्या होगी, बराबर होगी। Not smaller than, आपसे छोटी नहीं है, तो क्या हो सकती है, या तो आपके बराबर होगी या आपसे बड़ी होगी। और not greater than, या तो आपसे छोटी होगी या आपके बराबर होगी। क्लियर, ये इसका कॉन्सेप्ट है। तो हैशटैग का मतलब है लेस देन, स्टार का मतलब है ग्रेटर देन, परसेंटेज का मतलब है is equals to, at the rate का मतलब है greater than is equals to, and का मतलब है लेस देन is equals to. अब यही सारे सिंबल आप यहां पर लगा दो और क्वेश्चन को अपने सॉल्व करना स्टार्ट कर दो, बस यही कोडेड Inequality कॉन्सेप्ट है। बाकी आप इसको आप ट्राई करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखो स्टार का मतलब क्या था, D and the rate A and A, और डी परसेंट ए का मतलब क्या था, is equals to. ठीक है जी, ये आपका कॉन्सेप्ट है। अब मुझे क्या करना है, मुझे डी से लेकर ए तक जाना है। मैं यहां पर भी नोट कर लेता हूं तो मुझे आसानी होगी। ये ऐसे हो गया, एंड फिर से मेरा एंड है तो ये मेरा ऐसे होगा, परसेंटेज मेरा is equals to होगा, स्टार मेरा क्या है ग्रेटर देन होगा, एट the rate मेरा क्या है ऐसे होगा, स्टार मेरा क्या है इस तरह से होगा, और परसेंटेज मेरा क्या है ऐसे होगा, बस, है ना। अब आपको क्या करना है, आपको डी से लेकर ए तक चलना है। चलना स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी। ये आपका डी है, डी से आप पहुंचे सी, सी से आप पहुंचे बी, बी से आप पहुंचे ए, ठीक है। आपको ये सिंगल सिंबल था लेकिन यहां पर कहीं भी सिंगल सिंबल नहीं है तो ये गलत हो जाएगा। तो क्या हो गया, गलत हो गया। अब क्या करना है आपको, अब आपको डी से लेके ए तक जाना है। डी से आप पहुंचे सी, सी से आप पहुंचे बी, बी से आप पहुंचे ए, लेकिन is equals to का मतलब क्या है कि आपको यहां पर जो है पूरे में इक्वल टू मिलना चाहिए। तो अब इसका मतलब क्या है, दोनों मेरे गलत हो गए। अब जब आपको दोनों आपके जो आंसर है अगर वो गलत हो जाए तो आपको क्या करना है, आप एक कॉन्सेप्ट होता है हमारा आइदर और का, ये मैं आपको समझा चुका हूं, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट होता है आइदर और का। अब क्या होता है आइदर और में, उसको समझ लीजिए। आइदर और में हमारे पास जब दोनों जब दोनों आपके ऑप्शंस गलत हो, दोनों आपके एलिमेंट सेम हो, क्या हो, दोनों आपके एलिमेंट सेम हो और दोनों आपके ऑप्शन चाहे गलत हो, दोनों गलत है, डी और ए, डी और ए यहां पर दोनों हैं, और थर्ड कंडीशन में आपको कुछ सिंबल्स मिलने चाहिए, थर्ड एलिमेंट में आपको कुछ सिंबल्स मिलने चाहिए, इस तरह से, इस तरह से। अगर ये चार सिंबल आपको मिलते हैं तो आपकी जो कंडीशन है आइदर और की सेटिस्फाई कर जाएगी, तो आपका आंसर यहां पर बोथ फॉल्स नहीं आएगा, बोथ डजंट ट्रू नहीं आएगा, आपका आंसर जो है वो आइदर और आएगा, ठीक है। ये आपको यहां पर अब समझना है, ठीक। अब इन्हीं चीजों को डिटेल में अगर आपको समझना है तो आप क्या कर सकते हैं, है ना, तो हमारा जो सिलेबस है, हमारा जो हमारा जो कोर्स है AFO के रिगार्डिंग, उसमें आपको ये सारी चीजें जो बहुत डिटेल में अच्छे से लाइव क्लासेस में, कोर्स वीडियोस में समझाई जाएंगी, रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको वहां पर मिलेंगे, सभी चीजें आप आप इसका पूरा कॉन्सेप्ट, ब्लैक बॉक्स क्या होता है, बहुत सारी चीजें हैं वो आप यहां पर समझ सकते हैं बहुत अच्छे से। रोज हमारी लाइव क्लास होती है क्यूआरए की, उसमें आप यहां पर उसको समझिए। रेगुलर लाइव क्लासेस हैं, आपको सारे आपको यहाँ पर टॉपिक्स मिलेंगे, ठीक है। आप देखिए सारे टॉपिक्स आपको यहाँ पर कवर्ड मिलेंगे इस तरह से, और टेस्ट मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, और सभी आपको जो एग्री एग्जाम होते हैं स्टेट के, उनके आपको मॉक टेस्ट जो है फ्री मिलेंगे। तो जाकर आप अभी इस कोर्स में खुद को एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको करा दिया है ना, ये कोडिंग वाला पार्ट। फाइव सिक्स सेवन ये तीन आपको होमवर्क से करने हैं, इसको आप देखिए। फाइव सिक्स सेवन थर्ड दिया था, फोर्थ कराया, फाइव सिक्स सेवन ये आपको होमवर्क से करने हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको आप कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए ऐसे इन क्वेश्चंस को आप करेंगे। सेम वही चीज फिर से आपको यहां पर एक चीज आ गई, फिर से आपका एक कोडिंग क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, एग्जैक्ट नंबर नहीं बट कोडेड वाले क्वेश्चंस हैं, ये आपके आए हैं, सिंपल क्वेश्चंस है, ये आपके आए हैं, तो वही मैं आपको यहां पर जो है वो करा रहा हूं, ठीक है। अब एक फिर से एक क्वेश्चन और करते हैं, फिर से क्वेश्चन और करते हैं एट्थ वाला, ठीक है। दोबारा समझते हैं इसको। डॉलर का मतलब क्या है, नॉट स्मॉलर देन, मतलब ग्रेटर देन होगा या बराबर होगा। Neither smaller nor equal to मतलब greater than, neither greater nor equal to मतलब smaller, neither greater than nor smaller is equals to not greater than, तो अगर बड़ा नहीं है तो फिर छोटा होगा, ठीक है। नॉट स्मॉलर देन, ठीक है, बड़ा होगा या फिर छोटा होगा या फिर बराबर होगा, ठीक है। ये आपके पांच सिंबल आ गए, इन पांच के पांच सिंबल्स को आपको यहां पर इंसर्ट करना है, ठीक है। जैसे कि फिर से देखते हैं, एट द रेट का मतलब क्या था, बस इसको सिंबल को आप लगा दो और बाकी जो हमने नॉर्मल चीजें की थी वैसा आप उससे उस पर वापस आप आ सकते हो। इसके लिए मेरा ये है, एंड के लिए मेरा क्या था, इज इक्वल्स टू था, स्टार के लिए मेरा क्या था, ये पार्ट था, ठीक है। ये आपका हो गया। अब देख लो भाई क्या करना है। डॉलर में क्या था मेरा, इस तरह से, एट द रेट में मेरा क्या था इस तरह से, एट द रेट में इस तरह से, हैशटैग में क्या था इस तरह से। अब चेक कर लो, एम से आपको एन जाना है विद इक्वल साइन, एम से आपको एन जाना है विद इक्वल साइन। चेक करते हैं, एम से आप गए एल, एल से आप गए एन, इक्वल साइन है, दैट इज ट्रू। समझ गए, दैट इज ट्रू। एल से आपको क्यू जाना है विदाउट सिंबल, एक जगह पर ही आना चाहिए विदाउट इज इक्वल्स टू, एक जगह पर एल से क्यू जाना है आपको। अब एल से आप पहुँचे एन, एन से आप पहुँच गए क्यू, एक जगह पर यह आ गया, तो आपका ये भी ठीक है, क्लियर है। एफ से आपको एम जाना है, एफ से आपको एम जाना है, एफ से आप यहां गए लेकिन यहां पर गेट बंद है, गलत हो जाएगा। क्यू से आपको फिर एम से आपको फिर क्यू जाना है, तो एम से आप, एम से आप एल, एल से आप एन, एन से आप क्यू, ये सिंबल मिल गया, ठीक। तो इसमें का मतलब first second and fourth follows, first second and fourth follows, और क्वेश्चन नंबर नाइन आपका जो है होमवर्क है, ठीक है जी। चीजें समझ में आ रही हैं, चीजें क्लियर हैं आपको, बहुत बढ़िया, ठीक है। नेक्स्ट टेन इलेवन उसी क्वेश्चन का पार्ट है, देख लो उसको, होमवर्क है, ठीक है। मैं देखो ना बहुत टाइम से क्या हो रहा है, मैं वीडियोस बना रहा हूं, आप कमेंट करिए वहां पर ना, मतलब क्वेश्चन को आपको समझ में आए या नहीं आए, एटलीस्ट आपको अगर फ्री में अगर कुछ चीजें मिल रही हैं समझने के लिए, पढ़ने के लिए, तो आप वहां पर कमेंट कीजिए, तो हाँ, उसके लिए उससे मतलब हमें भी थोड़ी सी होप मिलती है कि हाँ आपको पढ़ने में मजा आ रहा है, कुछ चीजें आपको पल्ले पड़ रही हैं, तो बहुत, इससे बहुत फर्क पड़ता है। तो आप इसको देखिए, इसको आप समझिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब एक और टाइप इसमें आती है, एक और टाइप इसमें आती है, वो ये वाली है। इसमें क्या है, सेम वही चीज है, कुछ जगह पर क्वेश्चन मार्क आपको यहां पर गिवन होंगे, इनका कुछ मतलब नहीं होता है ना, इनको आपको समझना कैसे है। क्वेश्चन मार्क का मतलब क्या आप एम और आई में कोरिलेशन डिफाइन कर सकते हो, क्या आप एम और आई में कोरिलेशन डिफाइन कर सकते हो, ये इसका मतलब है। इस पूरे स्टेटमेंट में एम ही नहीं है, इस पूरे स्टेटमेंट में एम ही नहीं है, तो ये मेरा गलत हो जाएगा। अब एच से आई जाना है आपको, एच से आपको आई जाना है, ठीक है। अब अब देखो आप एच से जी चले गए, जी के बाद आपको पता नहीं एफ के पास आप जा पाओगे या नहीं जा पाओगे, क्योंकि ये ऐसे भी हो सकता है, ये ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। डी तक पहुँचने के बाद फिर से मुझे नहीं पता, तो कैन not किसको मैं नहीं, नहीं निकाल पाऊँगा। फिर एल से मुझे एफ जाना है, एल इसमें कहीं भी नहीं है, तो ये भी गलत। तो ये क्वेश्चंस आपके बेसिक जनरल सेंस के होते हैं, ठीक है। ऐसे भी इनको आप जो है आप वो कर सकते हो, बट आपके एग्जाम में कोड वाला, कोड वाला पार्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट रह, रहता है, उसको आपको समझना है, उसको आपको जो है वो पढ़ना है अच्छे से, ठीक है। ये आपको हो जाएगा। बाकी एक और क्वेश्चन है जो मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया है, इसमें आप देखिए ये थर्टीन है, ठीक है, ये आपको करना है, और उसके बाद फोर्टीन है, फिफ्टीन है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपको यहाँ पर कराए हैं, जो आपको समझाए हैं, इनको आप देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। इनको आप करिए और मेरे को बताइए कि आपको चीजें जो है वो कैसी लगी। बाकी यही था इस वीडियो में, क्वेश्चंस मैंने आपको कराए, कॉन्सेप्ट समझाए। अगर आपको यही कॉन्सेप्ट डिटेल में समझने हैं तो आप हमारे पेड कोर्स में, लाइव क्लास में आकर आप इनको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
और वहाँ पर आपको सारी चीज़ें हैं जो बहुत अच्छे से अच्छे से जो है वो समझाई जाएंगी, ठीक है। फिलहाल यही था इस वीडियो में, बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना ध्यान रखो, अच्छे से पढ़ाई करो। Thank you so much and have a good day. Thank you.